जय हिंद जय भारत दोस्तों। गाइज यहाँ पर मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ rekhakhand, वो भी कुछ ही सेकेंडों में। गाइज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं rekhakhand और इसे इंग्लिश में कहते हैं line segment. यहाँ तक क्लियर रहा होगा भाई साहब। यहाँ पर परिभाषा आपके सामने दिख रहा है, यहाँ पर आसानी से देखिए। और गाइज मैं इसे ना छोटा कर लेता हूँ, इसके बाद देखिए यहाँ पर आप सब आसानी से देख पा रहे हैं rekhakhand. ओके भाई साहब, यहाँ पर है कि दो बिंदुओं को मिलाने वाली rekha जिसके दो अंत बिंदु होते हैं rekhakhand कहलाता है। आपको अभी नहीं आया होगा, यहां पर आप समझिए, ये हमारा एक बिंदु हो गया, ये हमारा एक बिंदु, एक बिंदु यहां और दूसरा बिंदु यहां। तो भाई साहब यहां पर जो आपको दिख रहा है एक बिंदु यहां और एक बिंदु यहां, यानी दो बिंदु। तो यहां परिभाषा में आप आसानी से देख पा रहे हैं कि दो बिंदु को मिलाने वाली rekha, एक बिंदु यहां और दूसरा बिंदु यहां, तो यहां से यहां मिलाने वाली rekha, ये जो rekha आपको दिख रहा है ना भाई साहब, यही rekha हमारा क्या है, rekhakhand है। rekhakhand इसलिए है क्योंकि गाइज इसमें दो अंत बिंदु हैं, एक तो यहां है और दूसरा यहां है। अंत बिंदु कहने का मतलब ये कि ये अब आगे इधर नहीं बढ़ सकता है और ना ही ये इधर बढ़ सकता है, ये स्टॉप हो जाएगा, जहां है तहां ये रह जाएगा। तो rekhakhand में आपको बस केवल और केवल याद रखना है कि भाई साहब इसमें दो अंत बिंदु होते हैं, ठीक है। तो यहां पर और आप एग्जाम्पल समझिए, आप सभी के सामने ये आपको दिख रहा है बिंदु, ये वाला भाई साहब यहां पर ये क्लियर कर दे रहा हूं, ये आपको बिंदु दिख रहा है और ये बिंदु, ये बिंदु हमारा है। तो ये एक बिंदु यहां और दूसरा बिंदु यहां, ये जो आपके सामने आकृति बना ये हमारा क्या है, rekhakhand है। क्यों rekhakhand है भाई साहब? क्योंकि इसमें यहां पर आसानी से देखिए तो एक बिंदु यहां है और दूसरा बिंदु यहां है, तो यहां पर दो अंत बिंदु है, ठीक है। तो यही हमारा क्या हो गया, rekhakhand. ओके, और rekhakhand को समझना है आपको एग्जाम्पल से, तो यहां पर देखिए भाई साहब, यहां पर आप देख पा रहे हैं पुस्तक का किनारा, आपके सामने पुस्तक किस तरह से होता है, ये हमारा पुस्तक है, ओके। और ये एक यहाँ पर बिंदु है, यहाँ पर देखिए, गौर कीजिए, गौर कीजिए, यहाँ पर एक बिंदु है, यहाँ पर एक बिंदु है और दूसरा बिंदु यहाँ पर है। तो यहाँ पर एक बिंदु है, दूसरा बिंदु यहाँ है, तो इसका मतलब यहाँ भी बिंदु होगा, यहाँ भी बिंदु होगा। तो ये हमारा एक क्या है, ये वाला एक हमारा rekhakhand ही है, ये वाला rekhakhand. तो भाई साहब यहाँ पर कितने rekhakhand हो गए, एक तो ये वाला rekhakhand हो गया, एक तो ये वाला हो गया और एक तो ये वाला, और इसके बाद यहाँ भी है ये वाला। तो rekhakhand आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा? और भाई साहब मैंने एग्जाम्पल में लिख रखा है पुस्तक का किनारा।
ओके, और इसके बाद मैंने लिख रखा है मेज, बोर्ड तथा दरवाजा का किनारा भी तो एक rekhakhand ही है। जी हाँ, आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा। और इसके बाद मैंने लिखा है rekha का भाग ही होता है rekhakhand, यानी rekha का टुकड़ा rekhakhand. उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ भी समझ आ गया होगा, मतलब थोड़ा सा तो आ ही गया होगा। जाहिर सी बात है यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care, best of luck.